नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 13 अगस्त शुक्रवार शाम सवा पाँच बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने हवाई किराए की निचली और ऊपरी सीमा में नौ पॉइंट तिरासी से बारह पॉइंट बयासी प्रतिशत तक की वृद्धि की है, जिससे घरेलू हवाई यात्रा और महंगी हो जाएगी। इससे पहले कोविड 19 की वजह से लगे दो महीने के लॉकडाउन के बाद 5 मई 2020 को विमान सेवाओं के बहाल होने के साथ सरकार ने उड़ान अवधि के आधार पर हवाई किराए पर निचली और ऊपरी सीमाएं लगाई थी। राजस्थान हाईकोर्ट ने प्रदेश में मदरसा बोर्ड एक्ट 2020 निरस्त करने को लेकर दायर एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए केंद्र व राज्य सरकार सहित संबंधित विभागों को नोटिस जारी कर चार सप्ताह में जवाब मांगा है। जोधपुर निवासी मुकेश जैन ने अपने अधिवक्ता मोती सिंह के माध्यम से एक जनहित याचिका दायर कर प्रदेश में 2020 में लागू मदरसा एक्ट पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि यह एक्ट धर्मनिरपेक्ष भारत गणराज्य की मूल भावना के खिलाफ है। राजस्थान सरकार पर कर्ज का बोझ लगातार बढ़ता जा रहा है। कर्ज को लेकर विधानसभा में एक विधायक के सवाल पर सरकार ने चौंकाने वाला जवाब दिया है। भविष्य में वित्तीय संसाधन होने पर कर्ज नहीं लेने की कार्य योजना के बारे में पूछे सवाल के जवाब में ने सरकार ने लिखा है कि राज्य सरकार के वित्तीय संसाधनों में कर्ज एक महत्वपूर्ण स्रोत है। राज्य के विकास के लिए वित्तीय संसाधनों की उपलब्धता को देखते हुए कर्ज न लिए जाने की कोई कार्य योजना विचाराधीन नहीं है। स्वतंत्रता दिवस का जश्न मनाने के लिए राष्ट्रीय राजधानी और आसपास के क्षेत्रों में पतंगबाजी का रिवाज रहा है, लेकिन कोरोना वायरस महामारी का इस पर असर दिख रहा है। हर साल 15 अगस्त से पहले दिल्ली के दो इलाकों में पतंग का बाजार सस्ता है, लेकिन इस बार बाजार में रौनक फीकी है। दुकानें कम लगी है, दूसरे प्रदेशों से व्यापारी नहीं आए और ग्राहक भी नदारद हैं। दुकानदारों का दावा है कि कोविड महामारी के कारण उनका व्यापार सत्तर फीसदी तक कम हो गया है और बाजार में ग्राहक न के बराबर हैं। डार्क जोन में शामिल अलवर जिले में गर्मियों के दौरान पेयजल समस्या गहरा जाती है। लोगों को पीने के लिए पानी मुश्किल से मिल रहा है, लेकिन जो पानी मिल रहा है उससे पथरी होने का खतरा है। विशेषज्ञ बताते हैं कि भूजल नीचे जाने से आमजन को हार्ड पानी मिल रहा है। इस कारण जिले में पथरी के मरीज लगातार बढ़ रहे हैं। भूजल स्तर जितना अधिक होगा उतना साफ पानी उपलब्ध हो जाएगा, लेकिन अलवर जिले में जलस्तर 300 फीट से लेकर 1300 फीट तक पहुंच गया है। इससे पानी की कमी का तो साफ पता चलता है, साथ ही खनिज युक्त पानी पीने से पथरी, ब्लड प्रेशर और जोड़ों में दर्द के मरीज बढ़ रहे हैं।
भारत के निर्वाचन आयोग की वेबसाइट हैक करने के आरोप में उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले से एक युवक को गिरफ्तार किया है। सहारनपुर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एस चिन्नप्पा ने बताया कि आरोपी विपुल सैनी ने यहां के नकुड़ इलाके में अपनी कंप्यूटर की दुकान में कथित तौर पर हजारों की संख्या में मतदाता पहचान पत्र बनाए थे। जनजाति विभाग अब अपने जनजाति हॉस्टलों में खिलाड़ियों को कोचिंग के लिए एनआईएस कोच रखेगा। जनजाति खिलाड़ियों को ज्यादा से ज्यादा खेलों में शामिल करने के लिए जनजाति विभाग ने यह कदम उठाया। अब तक राजस्थान में तेरह जनजाति हॉस्टल में सभी तरह की कोचिंग सुविधाएं भी थी, मगर अच्छे स्तर के कोच नहीं रखे जाते थे। मगर अब टीएडी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी शिखर अग्रवाल ने की पहल पर सभी जनजाति हॉस्टल एकेडमी में अब एनआईएस स्तर के कोच लगेंगे। सिरोही जिले के आबू रोड में रेलवे का सामान कबाड़ी को बेचने का खुलासा हुआ है। आरपीएफ ने रेलवे को नुकसान पहुंचाने वाले प्रोजेक्ट मैनेजर, उसके ड्राइवर और कबाड़ी को गिरफ्तार किया है। पूछताछ में आरोपियों ने अपना जुर्म कबूल कर लिया। आरपीएफ को मुखबिर के जरिए सूचना मिली कि पिछले कुछ समय से रेलवे की संपत्ति शहर के किसी कबाड़ी को बेची जा रही है। इस पर आबू रोड के मानपुर में कबाड़ी की दुकान पर रेड डाली गई। तलाशी के दौरान वहां रेलवे का सामान मिला। विद्युत निगम के उदयपुर शहर में स्थित दफ्तरों में बीते एक सप्ताह से हर रोज हंगामे हो रहे हैं। वजह यह है कि हाल ही में मिले बिजली बिलों में राशि दो से तीन गुना तक आई है। आमजन को इतने भारी बिजली खर्च पर भरोसा नहीं हो रहा, जबकि निगम दफ्तर तर्क दे रहे हैं कि पूर्व में औसत बिल दिए गए थे, इसलिए इस बार अधिक राशि के बिल मिले हैं। वजह चाहे जो भी हो, लेकिन इस बार के बिजली बिलों ने हर घर का बजट प्रभावित कर दिया है। जिससे बात करो चर्चा अधिक राशि के बिलों की ही हो रही है। मावली से मारवाड़ के बीच संचालित ट्रेन को 18 अगस्त के बाद प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया है। हालांकि अभी तारीख निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन 18 अगस्त के बाद इस ट्रेन का संचालन पुनः शुरू करने का निर्णय किया गया है। वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक विवेक रावत ने बताया कि 12 से 18 अगस्त तक मावली स्टेशन पर किए जा रहे नॉन इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग कार्य के बाद ट्रेन के चलने की पूर्ण संभावना है।
राजस्थान में मानसून की पहले दौर की बारिश ने कई जगह बाढ़ के हालात पैदा कर दिए और प्रशासन के हाथ पैर फुला दिए। बारिश का असर पूर्वी राजस्थान के जिलों पर अधिक दिखाई दिया। अब दूसरे दौर की बारिश का इंतजार किया जा रहा है। इस बार भी संभावना जताई जा रही है कि पूर्वी राजस्थान पर ही बारिश की मेहर रहेगी। यदि ऐसा होता है तो प्रशासन के लिए बड़ी परेशानी खड़ी हो सकती है। पहले दौर की बारिश में बने बाढ़ के हालात को देखते हुए प्रशासन को अभी से रणनीति बनानी होगी और उन स्थानों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा, जहां अतिवृष्टि के बाद अब तक लोग परेशान हो रहे हैं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।